जैसा कि आप लोग देख रहे हो digital financial tools and application. आप यहाँ पे एक बार हेडिंग देखो, QR code, UPI, AEPS, USSD, OTP। इतने समझ गए होगे कि भाई कितना इंपॉर्टेंट है CCC के लिए, कितना महत्वपूर्ण है ये CCC के लिए। 100% यहाँ से क्वेश्चंस आएंगे, नहीं आएंगे भाई तो कमेंट में आके बताना पेपर देने के बाद। जितने लोग वीडियो देखना, अगर कोई करे कि एक भी क्वेश्चन नहीं आया था तो मुझे आके बताना। आप यूट्यूब पे जितनी भी तैयारियां करते होगे ना, किसी का भी वीडियो देखते होगे, जो क्वेश्चन लोग हल करवाते हैं देखना, यहाँ से जरूर एक क्वेश्चन मिलेगा। हेलो दोस्तों, मैं पंकज आपका स्वागत करता हूँ पंकज 98 एजुकेशन में। आज हम लोग बात करने वाले हैं CCC exam preparation. अब मैं यहाँ पे बात कर लूँ, आप मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, किसी भी महीने का पेपर दे रहे हो तो निश्चिंत हो जाओ, आप बहुत ही सही जगह पे बहुत बड़ी उम्मीद लेके आओ और आपकी उम्मीद पे मैं खड़ा उतरूंगा। Free e book, free test, free सारे ई बुक आपको मिलने वाले हैं और फ्री यहाँ पे क्लासेज मिलने वाली है। सिर्फ आपको पंकज 98 एक भी आपको CCC की बुक या कुछ भी आपको पेड नहीं मिलने वाला है। मैं आपसे वादा करता हूँ, आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते हो तो आपको बहुत कुछ सिखा के जाऊंगा। एक चीज़ का ध्यान रखना है, यहाँ पे आपको हमारे ऑफिशियल चैनल पंकज 98 एजुकेशन, जो है पंकज 98 एजुकेशन, इसको आपको यूट्यूब पे आना है, सर्च करना है। यहाँ पे जितनी भी वीडियो इस प्ले लिस्ट में मिलती है, आप चाहे जब एग्जाम दे रहे हो 2025 में या 24 में दे रहे हो एग्जाम, भाई साहब किसी भी महीने ये पूरा प्ले लिस्ट देख लेना। अभी जो मैं ई बुक बताऊंगा उसको पढ़ लेना, एक बार टेस्ट दे लेना, आपका काम हो गया, समझो पास हो गए। बात समझ में आई। दूसरी चीज़ मैं बता दूं आपको यहाँ पे कि चैनल पे पहली बार हो तो भाई को अपने सपोर्ट करो, यहाँ पे सब्सक्राइब कर लो यार, बेल आइकन दबा लो। सिर्फ आपसे इतना ही मांगा जा रहा, बाकी कुछ नहीं मांगता है आपका। मैं अब टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, हम आते हैं अपने टॉपिक पे। पिछली वीडियो आप जाके जरूर देख लेना, ठीक है। यहाँ पे देखो, आपको मैं बता दूं सबसे पहले digital financial tools and application, ठीक है। इसमें देखो मैं आपको क्या क्या पढ़ाने वाला हूँ, ध्यान से देखना सारी चीज़ों को मेरे भाई, ध्यान से एक एक चीज़ को देखना। मैं यहाँ पे मिटाता हूँ। सबसे पहले हम लोग जो पढ़ने वाले हैं यहाँ पे क्या पढ़ने वाले हैं देख लो, QR code के बारे में पढ़ेंगे। QR code, quick response code, full name आपको आएगा, अभी आगे मैं पढ़ाऊंगा। UPI unified payment interface, full name याद कर लेना बिल्कुल 100%। AEPS Aadhaar enable payment system, 100% याद करके जाना भाई, नोट डाउन कर लो। बाकी आपको ये PDF भी मिलने वाला है। USSD, ठीक है, इसका भी फुल नेम आप लोग याद कर लेना। OTP, इसका भी फुल नेम याद कर लेना भाई, वन टाइम पासवर्ड याद कर लेना, क्योंकि यह बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। अब देखो यहाँ पे मैं आपके सामने टॉपिक लेके आ गया हूँ, QR code, quick response code के पूरा डिटेल्स, जितने भी इसके बारे में जानकारी मैंने जुटाई है, सब आपके लिए महत्वपूर्ण है। आप लोग क्वेश्चन पेपर हल करने के पीछे ज़्यादा भागते हो यार, वो भी मैं ला दूंगा, मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चन पड़े हैं, हल करा दूंगा, इसका आंसर बताओ, उसका आंसर बताओ, बताते रहो दिन भर, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन यहाँ पे जो मैं बता रहा हूँ इससे कोई क्वेश्चन बनेगा आप बिल्कुल हल कर पाओ, क्योंकि आपको पता है कि एग्जामिनर हमेशा क्वेश्चन बनाता ही बनाता है।
आपको बात शायद मेरी अच्छे समझ में आ गई होगी, तो इसी बात पे वीडियो को लाइक करो और कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट दो। QR code देखो यहाँ पे, QR code को स्मार्टफोन द्वारा सूचना को पढ़ने के लिए बनाया गया है। QR code को स्मार्टफोन के द्वारा सूचना को पढ़ने के लिए बनाया गया। पहला क्वेश्चन फुल नेम। दूसरा को क्वेश्चन, जिसको पहली बार 1994 ईस्वी में जापान में मोटर वाहन उद्योग के लिए डिजाइन किया गया। कब? 1994 में, ठीक है। QR code को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा गया। कितने? Static QR code, dynamic QR code. यह याद रख लेना भाई, स्टैटिक और डायनेमिक। अब देखो यहाँ पे QR code अगर 30% खराब हो जाए तो किसी भी तरह से उसे आसानी से स्कैन कर सकते हैं। QR code 30% भी अगर खराब हो जाता है तो उसको आप आसानी से स्कैन कर सकते हो। दूसरी चीज मेरी बात याद रखना, QR code को 360 डिग्री चाहे जिधर से भाई, 360 डिग्री पे किधर से भी चाहे जिधर से स्कैन कर तो स्कैन हो जाता है। ट्रू फॉल्स में क्वेश्चन आता है, इसको भी याद कर लेना आप लोग, ठीक है। QR code में टेक्स्ट, नंबर, लिंक, ईमेल इत्यादि रख सकते हैं जिसको आसानी से स्कैन किया जा सकता है। QR code में किसी भी टेक्स्ट को, आप नंबर्स को, सिंबल्स को, ईमेल को, वेबसाइट के लिंक को, कुछ भी रख सकते हो जिसको आसानी से स्कैन करके ओपन किया जा सकता है। भाई सब चीज़ का QR code बना सकते हो जी, बिल्कुल हम बना सकते हो। यहाँ पे देखो QR code का यह फोटो मैंने बनाया, जो यार मोबाइल में QR code पैसा मंगाते हो सभी लोग देखते हो, ठीक है। इसी बात पे वीडियो को लाइक कर लेना। हाँ, एक चीज़ और मैं बता दूं कि अगर आप घर बैठे कोई भी Computer कोर्स करना चाहते हो जिसका हार्ड कॉपी सर्टिफिकेट अपने घर पे पाना चाहते हो तो हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसका लिंक मिल जाएगा। गूगल पे पंकज98 सर्च कर लोगे, यहाँ पे सारे कोर्स करा के आपको घर पे हार्ड कॉपी भेजा जाता है भाई साहब, घर पे हार्ड कॉपी, ठीक है। यहाँ पे UPI unified payment interface, याद रखना यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, यह ऑनलाइन पेमेंट ट्रांसफर करने का एक माध्यम है, तो आसानी से स्मार्टफोन में प्रयोग किया जाता है। इसमें आप किसी भी प्रकार के बिल या रिचार्ज आसानी से कर सकते हो, समझ गए। यूपीआई की खोज NPCI द्वारा की गई है, यह भाई साहब याद कर लो। यूपीआई खोज किसके द्वारा की गई है? NPCI, national payment का, याद कर लेना फुल नेम भाई साहब, ठीक है। इसका प्रयोग करने के लिए इंटरनेट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। किसका? यूपीआई का, ठीक है। अब कैसे आगे बताते हैं। यूपीआई से पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए VPA का होना जरूरी है। इसे यूपिन भी या यूपीआई भी आईडी भी कहते हैं। VPA virtual payment address, क्या होना चाहिए? वर्चुअल पेमेंट एड्रेस क्या होना चाहिए? वर्चुअल, फुल नेम याद कर लेना VPA का भाई, ठीक है। NPCI national payment corporation of India, NPCI का फुल नेम याद कर लो आप, national payment corporation of India, याद कर लेना भाई साहब, क्वेश्चन आएगा। यह IMPS तकनीकी पर आधारित है। IMPS immediate payment service, तुरंत, इस तकनीकी पर आधारित है। कौन सा? यूपीआई। किस पे आधारित है? IMPS, ठीक है।
इसमें 21 सदस्यों को एक साथ रघुराम राजन ने शुरू किया था। 21 सदस्यों के साथ यूपीआई को 21 सदस्य को लेकर रघुराम राजन ने शुरू किया था। किसको? यूपीआई को, ठीक है। यह सभी बैंकों के लिए है, यह सभी बैंकों के लिए है यूपीआई, ठीक। इसमें बार बार अकाउंट होल्डर की जानकारी टाइप करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। यहाँ पे रहेगा, जानकारी टाइप करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। किसमें? इसमें बस यूपीआई डाले चला गया, अकाउंट होल्डर नेम वो अपने से ले लेगा, कोई टेंशन की बात नहीं। वीडियो को लाइक कर लो यार, अभी सब्सक्राइब नहीं किए तो भाई मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं विशेषताएं। देखो, पैसे ट्रांसफ़र करना, बिल भुगतान करना, पैसा चेक करना इत्यादि। यूपीआई से क्या कर सकते हो? पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हो, बिल भुगतान कर सकते हो, पैसा चेक करना इत्यादि आप यूपीआई से आराम से कर सकते हो। अब इसकी सेवाएं देख लो। ओपी जनरेट करना, पिन भी बदल सकते हो, वीपीए बनाना बदलना, बैंक खाते जोड़ना, ट्रांजैक्शन देखना, क्यूआर कोड जनरेट करना, किसी भी ट्रांजैक्शन संबंधी शिकायत करना, लेन देन का विवरण, ये सब आपको यूपीआई देता है मेरे भाई साहब। ये सब चीज़ें, सारे फीचर्स कौन देता है? यूपीआई देता है, ठीक है, याद कर लेना। यूपीआई ऐप सब पूछेगा भाई साहब कुछ यूपीआई ऐप्स के नाम बताइए। लो, भीम, फोन पे, SBI pay, HDFC bank mobile banking, ICICI bank, Axis bank, Union bank, ये सब क्या हैं? यूपीआई ऐप्स हैं। आप इसके माध्यम से क्या कर सकते हो? आप भेज सकते हो यूपीआई के माध्यम से किसी को पैसा, आप रिसीव कर सकते हो। तो भाई मुझे तुम भी देखिए ये चीज़ें समझ में आ गई। आप क्वेश्चंस कहीं से करेगा, आप कर लोगे। आगे चल के हम क्वेश्चन भी बताएंगे कैसे इससे क्वेश्चन आता है। अभी तो बता रहा हूँ, याद कर लो ना कैसे बताता है। बोले कि यूपीआई ऐप्स हैं, इसमें से कोई भी ऑप्शन दे सकता, आप बिल्कुल टिक लगा दो। फुल नेम पूछ सकता है, कुछ भी आपसे पूछ सकता है भाई साहब, तो सब फुल नेम याद कर लो, ठीक है। आप देखो यहाँ पे PAB UPI, Empower, Canara bank UPI, UCO UPI, Vijaya UPI, OBC UPI, Paytm, Baroda M pay, Madhu UPI, के पे, यस पे। भाई साहब जितना हो सका मैंने आपके लिए कवर किया, बाकी आपकी भी तो कुछ जिम्मेदारी बनती है, आप भी कुछ कवर करो ना यार, क्योंकि हमको CCC में यस ग्रेड या तो ए ग्रेड लाना है। बात समझ में आई? यह ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के लिए उपयुक्त है। यूपीआई पिन 4 से 6 अंकों का होता है भाई साहब, इसको याद कर लेना। यूपीआई पिन कितने अंक का होता है? 4 से 6, 100% इसको याद करके जाना। बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, जनरल क्वेश्चन से मुझे आपको पता है कि याद होगा, ठीक है।
AEPS Aadhaar enable payment system, यह NPCI द्वारा विकसित एक सिस्टम है जो आधार नंबर और फिंगरप्रिंट आइरिस स्कैनर की मदद से वेरिफिकेशन के बाद माइक्रो ATM द्वारा वित्तीय लेन देन की अनुमति देता है। पूछ सकता है APS के द्वारा हम क्या बोलते हैं, फिंगरप्रिंट आइरिस स्कैन करके निकाल सकते हैं पैसा, तो क्यों नहीं निकाल सकते, बिल्कुल निकाल सकते हो। आपका बैंक अकाउंट आधार से जुड़ा होना चाहिए, लेकिन किसी भी बैंक द्वारा आसानी से प्रयोग किया जा सकता है और कोई भी बैंक आसानी से किसी भी बैंक में है ये आराम से आपका अंगूठा लगा के आपको आंखों का फोटो खींच के चीज़ों को किया जा सकता है। AEPS की सुविधाएं: कैश विड्रा, बैलेंस की जानकारी, मिनी स्टेटमेंट, आधार से पैसा ट्रांसफर। इसको याद रख लेना, आधार से पैसा ट्रांसफर में AEPS पहले नंबर पे आएगा। ठीक। 4 यहाँ पे आ जाओ, USSD unstructured supplementary service data. यह एक प्रकार का कोड होता है। क्या होता है? यह एक प्रकार का कोड होता है भाई साहब, कोड, ठीक है, जो स्टार से शुरू हच पर समाप्त होता है। जैसे यहाँ पे देखो एग्जांपल है ना जी, स्टार 114 आप लोग डायल करते हो मोबाइल में, सेम उसी तरह यह कोड होता है जो बैंकों के लिए भी प्रयोग किया जाता है। इसका उपयोग करने के लिए इंटरनेट की ज़रूरत नहीं पड़ती, जी नहीं पड़ती है, आप बिना इंटरनेट का भी इसका उपयोग कर सकते हो। इसका प्रयोग मोबाइल बैंकिंग के लिए किया जाता है, बिल्कुल किया जाता है। पूछा जा सकता है कि इसका प्रयोग मोबाइल बैंकिंग के लिए किया जाता है, तो जी बिल्कुल किया जाता है। यार वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ। इसका उपयोग आप बैंक का पैसा चेक, बैंक से पैसा ट्रांसफ़र करने में कर सकते हो। इसका प्रयोग करने के लिए आपका मोबाइल नंबर बैंक से जुड़ा होना चाहिए। डी USSD message 182 alpha numeric character तक हो सकता है। USSD से मिनी स्टेटमेंट भी निकाल सकते हो, OTP भी जनरेट कर सकते हो, बैलेंस देख सकते हो, पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हो। USSD से क्या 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 कर सकते हो, मैंने सारी डिटेल लिखा दी है, एक बार आप चेक कर लेना। वन टाइम पासवर्ड, OTP एक तरह का पासवर्ड है। OTP क्या है? एक तरह का पासवर्ड है जो ज़्यादातर सिक्योर माना जाता है। इसे डायनेमिक पासवर्ड के नाम से भी जाना जाता है। OTP को और किस नाम से जाना जाता है? डायनेमिक पासवर्ड के नाम से। इसको याद कर लेना क्योंकि काफ़ी ज़्यादा होता है। यह SMS या ईमेल द्वारा प्राप्त होता है। यह किसके द्वारा प्राप्त होता है? SMS या ईमेल द्वारा। इसको स्टैटिक पासवर्ड की तुलना में सुरक्षित माना जाता है। जो आप पासवर्ड अपने से डालते हो ना, उससे ज़्यादा इसको सुरक्षित माना जाता है। इसका मुख्य उद्देश्य वास्तविक यूजर की पहचान करने के लिए भेजा जाता है कि वास्तव में वही यूजर कोई और है। OTP भेज के कंफर्म किया जाता है। इससे आप सभी अकाउंट सुरक्षित रहते हैं, चाहे वो गूगल अकाउंट हो या बैंक। आपके गूगल अकाउंट हो या बैंक अकाउंट हो, OTP से सारे अकाउंट आपके सुरक्षित रहते हैं। जब तक OTP नहीं बताओ कोई कुछ नहीं कर पाएगा।
सबसे खास बात इसकी, आप इसे एक बार प्रयोग कर सकते हैं जो 10 सेकेंड या 1 मिनट के लिए रहता है। मैक्सिमम 10 सेकेंड, उससे ज़्यादा नहीं रहता है, तो 1 मिनट के लिए बहुत ज़्यादा ज़्यादा होता है। उसके बाद ख़त्म हो जाएगा तो आपको नया जनरेट करना पड़ेगा OTP, ठीक है। इसको आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर या ईमेल पर भेजा जाता है जिसे कोई दूसरा नहीं प्रयोग कर सके। मैंने पहले ही बता दिया कि रजिस्टर्ड ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर पर जाएगा जो बैंक से या बाकी जगह आपने लिंक किया है, ठीक है। अब आता आपका ई वॉलेट, यहाँ पे पेटीएम, बहुत सारे ऑप्शंस हैं, देख लो यहाँ पे। तो ई वॉलेट को हम लोग अगले चैप्टर में कवर करेंगे। आप लगातार हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर लेना। फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।